हेलो स्टूडेंट, जीत आईएएस की ऑनलाइन क्लास में आप लोगों का स्वागत है। अभी हाल में देखिए उत्तराखंड ट्रिपल एस एसएससी की जो वैकेंसी आई है, तो इसमें ग्रुप सी की वैकेंसी है, ग्रुप सी, ग्रुप सी। तो इसका जो syllabus है मैं आपके साथ वो डिस्कस करूंगा यहाँ पर। तो ग्रुप सी में के अंडर ही एक जो वैकेंसी प्रॉपर इसमें आई है उसका नाम है वीपीडीओ, यानी विलेज, विलेज पूरा नाम भी लिख देता हूं, village panchayat, panchayat development, development officer, officer VPDO. तो ये ग्रुप सी के अधीन ही आती हैं। तो जो इसका syllabus है अब हम उस पर चर्चा करते हैं। एक्चुअली में ये जो आपका एग्जाम होगा ये हंड्रेड मार्क्स का होगा, यहाँ दिया भी है हंड्रेड मार्क्स, और जो क्वेश्चन होंगे वो ऑब्जेक्टिव होंगे। तो इस जो पहले ग्रुप सी का एग्जाम आता था और एक ग्रुप सी का एग्जाम ये है, तो इसमें थोड़ा सा चेंज किया गया है। तो जो थोड़ा सा चेंज किया गया, मैं किस किस सेक्शन में चेंज किया गया और किस किस सेक्शन को आपको फोकस रखना है उस पर हम चर्चा करेंगे। देखिए इसमें यहाँ हम देख रहे हैं कि जो हिंदी का सेक्शन है, हिंदी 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 का जो सेक्शन है बेसिकली ये ट्वेंटी मार्क्स का है, मार्क्स। तो कल तक हिंदी में ग्रामर यानी व्याकरण आता था, लेकिन इस बार इस एग्जाम के लिए जो हिंदी में थोड़ा सा बदलाव किया गया है और इसमें एक लेटर राइटिंग यानी पत्र लेखन दिया गया है, पत्र लेखन। इसके साथ साथ हिंदी का जो लिटरेचर होता है बेसिकली साहित्य, इस साहित्य जो पहले यहाँ से क्वेश्चन नहीं पूछे जाते थे, लेकिन इसमें गद्य और पद्य, पद्य ये दो चीज एक्स्ट्रा जोड़ी गई हैं। इसी तरीके से हम देखते हैं कि इसमें 40 मार्क्स का जो है ये इसमें जीके है। तो जीके यहाँ तो शॉर्ट में दिया है और शॉर्ट में मैं चर्चा कर देता हूँ, क्योंकि syllabus तो इतना बड़ा है, 18 पेज इसके अंदर है। कई बार तो मैं देखता हूँ कि उत्तराखंड पीसीएस का इतना syllabus नहीं दिया, लेकिन अब 40 मार्क्स के अंदर आप लोगों को इसमें रीजनिंग भी दी गई है, रीजनिंग, रीजनिंग, इसके साथ साथ हिस्ट्री भी दी गई है, ज्योग्राफी भी दी गई है, पॉलिटी भी दी गई है, पॉलिटी। तो देखिए अगर हम हिस्ट्री पे चर्चा करते हैं तो हिस्ट्री के बेसिकली तीन सेक्शन होते हैं ऑब्जेक्टिव एग्जाम। उसमें एक एंसेंट हिस्ट्री आता है, एक मिडवल हिस्ट्री आता है और एक मॉडर्न हिस्ट्री। लेकिन इस syllabus में वर्ल्ड हिस्ट्री भी दी है, जैसे अमेरिका की क्रांति है, फ्रांस की क्रांति है, पुनर्जागरण आदि।
ज्योग्राफी, इसमें इंडियन ज्योग्राफी भी है, वर्ल्ड ज्योग्राफी भी है। तो देखिए यहाँ पर दिया है राजनीतिक विज्ञान। एक राजनीतिक विज्ञान यानी पोल साइंस होता है और एक होता है पॉलिटी। तो पॉलिटी में बेसिकली हम संविधान पढ़ते हैं जो अभी तक यहाँ एग्जाम में आता था, लेकिन syllabus में वर्ड लिखा इन्होंने राजनीतिक विज्ञान, यानी संविधान के साथ साथ इसमें कुछ थिंकरों के नाम आदि जो हैं कॉमन से टॉपिक हमें वो भी देखने होंगे। यहाँ पर दिया है इकोनॉमिक्स। तो देखिए इकोनॉमिक्स के भी दो सेक्शन होते हैं, एक माइक्रो इकोनॉमिक्स होता है, एक मैक्रो। तो हमें यहाँ पर इंडियन इकोनॉमी को ही देखना है, लेकिन उसे करंट के साथ अपडेट आप करेंगे। फिर यहाँ दिया है राज्य, राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय महत्व की समसामयिकी। इसका मतलब होता है अपने स्टेट का करंट अफेयर देखना है, इंडिया का करंट अफेयर देखना है और वर्ल्ड के करंट अफेयर को हमें देखना है। तो फिर उत्तराखंड से संबंधित विविध जानकारियां दी हैं और उत्तराखंड ये देखिए 40 मार्क्स का इसमें उत्तराखंड है। तो मैं समझता हूं कि इस एग्जाम में जो सबसे महत्वपूर्ण रोल है वो उत्तराखंड का है। तो उत्तराखंड में जो क्वेश्चन आप लोगों से पूछे जाते हैं, उत्तराखंड की हिस्ट्री से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, उत्तराखंड में नेशनल मूवमेंट, उत्तराखंड की इकोनॉमी, उत्तराखंड की ज्योग्राफी, उत्तराखंड का गवर्नेंस यानी शासन और प्रशासन, यहाँ से भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे। उत्तराखंड के करंट अफेयर की भी क्वेश्चन यहाँ पर पूछे जाएंगे। यहाँ कौन कौन सी शेड्यूल ट्राइब हैं, उनका कल्चर क्या है, यहाँ के सोर्स ऑफ इनकम क्या है, तो ये सब क्वेश्चन उत्तराखंड से पूछे जाते हैं। जनरली अभी तक हम देखते थे कि हम एक विंसर बुक आती थी पहले, स्टूडेंट्स उसको पढ़ते थे, उसके बाद वाणी को पढ़ना शुरू किया, लेकिन वहां से क्वेश्चन बहुत कम पूछे जा रहे हैं। तो उत्तराखंड के जो क्वेश्चन हैं, कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं जनरली हम देखते हैं कि क्वेश्चन हमें कहीं भी नहीं मिल रहा है, तो गजेटियर की आप लोग हेल्प ले सकते हैं, उससे कुछ क्वेश्चन मिल जाते हैं, पास्ट पेपर की हेल्प ले सकते हैं, है ना। और भी मार्केट के अंदर बहुत सी बुक हैं। वैसे तो जीत आईएएस की ओर से आपको ये समझाने का प्रयास किया जाएगा, टेस्ट सीरीज दी जाएंगी। मुझे नहीं लगता कि कोई क्वेश्चन अपवाद स्वरूप कोई छूट जाए, नहीं तो क्वेश्चन संभवतः नहीं छूटेगा। तो देखिए इसमें उत्तराखंड, इस उत्तराखंड के इस एग्जाम में एक हिंदी जो छोटा सा सेक्शन है, 20 मार्क्स का रोल है, एक बार फिर रिपीट कर देता हूं। यहाँ पर जीके या जीएस का 40 मार्क्स और उत्तराखंड का, तो इसमें सबसे जो वाइड syllabus है वो सामान्य ज्ञान का है, सामान्य ज्ञान। तो मैं समझता हूं कि जो सामान्य ज्ञान है अगर इसी को अपने आप में तैयार किया जाए तो इस ये हिंदी और उत्तराखंड से कई गुना ज्यादा ये है। तो इसमें जो आपको ज्यादा फोकस रखना है हिंदी और उत्तराखंड को रखना है। ऐसा नहीं मैं ये रिकमेंड नहीं कर रहा हूं कि आप जीएस को नहीं देखेंगे, जीएस को भी देखना है, जीएस को भी देखना है, लेकिन प्रॉपर फोकस इस पे रखना है। इसके साथ साथ स्टूडेंट्स के समक्ष कई बार चुनौती बन जाती है कि ये खास है यानी इंपॉर्टेंट है, इसको पढ़ा जाए या इसको पढ़ा जाए। देखिए पढ़ने के लिए तो बहुत कुछ है, <clears throat> सवाल ये नहीं है कि क्या-क्या पढ़ा जाए।
सवाल ये भी होता है कि क्या क्या ना पढ़ा जाए। तो आप पास्ट पेपर देखिए, जो पुराने एग्जाम हुए हैं उन क्वेश्चनों का नेचर क्या है, कहाँ से क्वेश्चन उठाता है, क्वेश्चन किस तरीके से पूछता है। जब वो आपके हैबिट में आएगा तो मैं समझता हूँ उन पास्ट पेपर को सोल्व करेंगे तो आपको अनुभव होंगे। और कई बार क्या होता है, एग्जाम ज़्यादा रटने से नहीं होता, अनुभव से एग्जाम पास होते हैं। तो <clears throat> टेस्ट सीरीज पे भी फोकस रखना है। जैसे जीत आईएएस का एक ट्रेंड है, जितने भी टॉपिक होते हैं, एक तो हर टॉपिक हर टॉपिक से तात्पर्य हर सब्जेक्ट को अलग एक्सपर्ट लेने के लिए आता है, और वो जितने भी टॉपिक उस सेक्शन में होते हैं, हर टॉपिक के बाद एक टेस्ट सीरीज होती है, तो उस टेस्ट सीरीज को भी आपको सोल्व करना है। तो <clears throat> आज मैंने syllabus के ऊपर आपसे डिस्कस किया और इसकी जो क्लास है कल से वो लॉन्च भी हो जाएंगी। तो आइए, वेलकम है आपका जीत आईएएस में। Thank you.